अलो दोस्तो जैहिन स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल सोहेल अकेडवी में दोस्तो उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बहुत ही बढ़े होंगे दोस्तो काफी जादा बच्चे कॉमेंट कर रहे थे कि सर UPSI की वेकिंसी अभी तक नहीं आई है क्या सर UPSI की वेकिंसी आईगी या नहीं आईगी अगर UPSI की वेकिंसी नहीं आती है तो सर हम फिर आने वाली कोई और वेकिंसी पर फोकस करें तो दोस्तो इस पर आज हम लोग बात करने वाले हैं, काफी ज़्यादा बच्चे परसान है कि सर UPSI की विकिंसी कब तक आखिर आ सकती है और UPSI की विकिंसी आती है तो उस विकिंसी के आने के बाद आपको जो है एक्जाम के लिए कितना समय मिलेगा दोस्तो इस पर भी हम लो देखिए अगर हम लोग बात करते हैं UPSI सर्विस्पेक्टर अधिकारी वाली विकिंसी है भाई, सभी को पता है दरोगा की एहमियत, तो दरोगा के लिए हमें मिनिमम कितना मन्त चाहिए अपनी तयारी के लिए सर्विस्पेक्टर पोस्ट के लिए, दोस्तो इस पर बहुत ध्यान से दोस्तों ध्यान देना, ये बात बहुत इंपोर्टेंट है, जो दोस्तों मैं आपको बताऊँगा, थर्ड पॉइंट में ठीक है, किस सब्जेक्ट पर जादा हमें फोकस करना है, दोस्तों ये भी देखेंगे, कौन सी बुक से हम लोग दोस्तों तयारी कर सकते है और सिलेबस आपका क्या है, कहां से जादा कोशन बनते हैं, उन चीजों पर भी दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो में, तो दोस्तों जो भी चैनल पर ने हैं, चैनल को जरू सब्सक्राइब करना अभी नहीं, जब आपको वीडियो अच्छी लगे, और तक आएगी, देखिए आपकी ये वेकिंसी, अगर मैं आपसे कहूं, या तो जनवरी में आनी थी आपकी, ठीक है, जनवरी में आपकी वेकिंसी आई नहीं, और अगर ये वेकिंसी आपकी अब फरवरी में भी नहीं आती है, ठीक है, अगर ये वेकिंसी अब फरवरी में भ नहीं आएगी क्योंकि भाई चुनाओ बगरा होगा और आचार सहींता बगरा लग जाएगी तो उसमें नोटिफिकेशन नहीं आपका आता है ठीक है तो उस समय तो वेकिंसी आएगी नहीं या तो ये फरवरी में आएगी या तो फिर ये आपकी भरती चुनाओ वाद आएग या तो भरती ये फरवरी में आएगी या तो फिर भरती ये आपकी मार्च, अप्रेल, मई और जून की तरफ ये भरती फिर आपको मिलेगी किलियर बात इतनी बात तो दोनों मैंने आपको बता दी ठीक है लेकिन वीडियो छोड़कर अभी मत जाना काम की बात दोस्तों जो फरवरी में आ गया फिर मार्च, अप्रेल ठीक है आपको दोस्तों ये समय जादा नहीं देंगे जैसे दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा कि कॉंस्टेवल का दोस्तों आपको पता है कि 18 तारीक को एक्जाम है ठीक है 17 और 18 को एक्जाम है 16 को इसकी लास्ट डेट थी फरवरी ठीक है 16 इसकी लास्ट डेट थी और 16 फरवरी ठीक है और 17 फरवरी को जो है आपका एक्जाम है 17 को आपका एक्जाम है तो एक महीना लगभग दोस्तों 31 से 32 दिन आपको इस परिच्छा के लिए समय दिया गया कि इसके लिए सरक कॉंस्टेवल के लिए तो हम 101 परस अगर इसका फरवरी में आ गया तो ये अपरेल में भी एक्जाम करवा सकते हैं ठीक है और आपका मही में भी एक्जाम करवा सकते हैं तो कुल मिलाकर अगर मैं अब इस वाले पॉइंट पर आता हूँ तयारी करने के लिए कितना समय लगेगा दोस्तों दरोगा और तो इसको 5-6 महीने लगेंगे ही लगेंगे अपनी UPSI तयारी के लिए क्योंकि दोस्तों इसका syllabus इस प्रकार का है आपको 5-6 महीने लगेगा ही लगेगा और अगर भही पर मैं बात करता constable की तो 4 महीना से 3 महीना समय आपको Constable की तैयारी में लगता है तो ये समय वो है दोस्तों जो तैयारी में लगता है आपका ठीक है इन वेकेंसी के लिए बाकि UPSI के लिए 5-6 महीने दोस्तों चाहिए ही चाहिए जो बच्चा सुरू से दोस्तों तैयारी करेगा तो कहने का मतलब मेरा कह निकला मेरा कहने का मतलब ये निकला दोस्तों अगर मां लीजे फरवरी में आपका नोटिफुकेशन आता है ठीक है मार्च, अप्रेल, मई, मई में आपका जोस्तों एक्जाम कर आल देते हैं तो आपके पास इतना समय नहीं है फिर आप इस syllabus को complete कर पाओ क्योंकि ये syllabus बहुत बड़ा है और अगर जो बच्ची UPSI के लिए serious है ठीक है, constable के लिए इतने ज़्यादा नहीं है, UPSI ही उन्हें जाना है तो उन्हें तयारी दोस्तों अपनी लगातार करना पड़ेगी, तभी selection होगा और अगर notification आने के बाद आप लोग सोचेंगे तयारी करें, तो फिर UP constable में जैसे बच्चों का हाल हुआ है आप लोगों का भी दोस्तों बही कुछ न कुछ हाल हो जाएगा, UP constable वाले बच्चे भी बहुत परसान है, अब यही कहना है कि सर अब कुछ नहीं होगा हमारा, अब हमासे नहीं हो पाएगा, हम हार मान चुके हैं, तो बस तो कारान तो यही है कि वो बच्चे notification आने के बाद तयारी करते हैं, वो बच्चे पहले से ही अगर तयारी कर रहे होते हैं, तो कम से कम दोस्तों आपको स्टार्ट करना पड़ेगी, notification आने के बाद आपको कुछ भी दोस्तों ना करना पड़े, इसलिए बिल्कुल आप दोस्तों तयार रहें, अपने आपको प्रेपर रखें, एक एक subject पर दोस्तों अच्छी command बनाएं, उसके बाद ही दोस्तों selection होगा, क्योंकि आयोक का कोई भरोसा नहीं है, notification फरवर में निकालके अपरेल मही में एक्जाम करवा ले, या फिर अपरेल मही में, मही में माललो notification निकाला, जुलाई में एक्जाम करवा ले, तो ऐसे में दोस्तों ये syllabus पर complete नहीं हो पाएगा, तो अगर आपको तयारी करनी है, तो अपनी तयारी को दोस्तों आज ही से continue करें, बहतरिन तरीके से सभी subject पर command बनाएं, और notification जब आए, तो आप सिर्फ और सिर्फ revision करें, practice set करें और mock test लगाएं, ठीक है, इतना काम दोस्तों आपका होना चाहेंगे, किस subject पर आपको ज़्यादा focus करना है, देखी UP police का चाहें, constable का हो, चाहें SI हो, कोई भी हो, आपको दोस्तों reasoning तो बहुत बढ़िया करनी पड़ेगी, आपको Hindi दोस्तों बहुत अच्छी करनी पड़ेगी, और यहाँ पर मूलविधी और सम्विधान आपके लिए बहुत important हो जाता है, क्योंकि दोस्तों अगर यहाँ पर 40 question बनते हैं GKGS और मूलविधी के, तो 40 question में से 25 question दोस्तों आपके बनते हैं, किसके? मूलविधी के और पिलस आपके सम्विधान के, ठीक है? बाकी 25 question में, बाकी 25 question आपके मूलविधी और सम्विधान के ही दोस्तों आपको देखने को मिलते हैं गडित में 40 question आते हैं दोस्तों जिसमें से कम से कम दोस्तों 12-13 question reason के मिलेंगे mental attitude के और बकाया question आपको arithmetic गडित के मिलेंगे तो ये दोस्तों इसका क्या है? सिलेबस है, ठीक है? 160 question दोस्तों आपसे पूछे जाते हैं 400 mark की परिक्षा होती है 120 minute का दोस्तों आपको समय मिलता है UPSI परिक्षा के लिए इसमें दोस्तों कोई भी negative marking नहीं होती है 35% हर एक section में आपको करना होता है और 50% overall दोस्तों आपको जो है नंबर लाने होते हैं UPSI के लिए ये दोस्तों इसकी क्या थी? पूरी जानकारी है और negative marking दोस्तों इसमें होती नहीं है बाकी जो बच्चे self study कर रहे हैं तो UPSI के लिए दोस्तों इक study guide आती है बहुत अच्छी guide है ये दोस्तों चक्सू publication प्रकासन की है जो आपके UPSI के बिल्कुल syllabus पर आधारित है यहां पर आपको मुलविधी संभिदान बहुत बढ़िया तरीके से दिया गया है उसके बाद questions भी दिये गए है जिससे आप अपने chapter को बहुत अच्छी तरीके से revise कर पाएंगे practice कर पाएंगे तो इसमें चार sword paper previous year के मिलेंगे आपको बत्यस्सो प्लस बहुबिक LPA person मिलेंगे जो मैं बता रहा हूँ chapter के साब से आपको मिलते हैं और इसमें दोस्तो बहुत बढ़िया तरीके से study guide आपको देखने को मिलती है अच्छी खासी दोस्तो बढ़िया मोटी study guide है क्योंकि मैं आपसे कही रहा हूँ कि UPSI यह कैसी भरती है जिसमें दोस्तो आपको पसंद आई है तो आप चैनल को दोस्तो जरू सब्सक्राइब कर सकते हैं बैला आइकन जरूर रबा देंगे दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो सभी दोस्तों में शेर जरू कर देगे ठीक है मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत